दिवाली के इतने सारे कामों के बीच में 30 मिनट में हम बनाएंगे आपके लिए बहुत ही डिलीशियस सी ये मिठाई।
तो क्या आपने अभी तक दिवाली की मिठाई नहीं बनाई? तो घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, मेरे साथ आप बनाइए 30 मिनट के अंदर इतनी टेस्टी सी मिठाई जो बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको पसंद आने वाली है। तो आज हम बनाएंगे चॉकलेट रसमलाई बर्फी। इतनी क्विक रेसिपी और इतनी टेस्टी सी रेसिपी जिसे बनाकर आप कहेंगे वाह। तो चलिए फटाफट से मेरे साथ ये रेसिपी शुरू करते हैं।
इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए हर दिल अजीज चॉकलेट। जी हाँ, यहाँ पर मैं वाइट चॉकलेट ले रही हूँ। इसी से हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी सी अपनी rasmalai फ्लेवर बर्फ़ी। तो यहाँ पर इस चॉकलेट को हम इस तरह से कट कर लेंगे बारीक बारीक, जैसा कि आप देख रहे हैं। बहुत आसानी से कट जाते हैं और इसे हम कुछ इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। तो दोनों ही चॉकलेट हमने कट कर लिए हैं और इसे अभी हमें मेल्ट करना है। तो सबसे पहले हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र करेंगे। आप चाहें तो इसे गर्म पानी के ऊपर मेल्ट कर सकते हैं। मैं इसे तीन मिनट के लिए माइक्रोवेव करूंगी। इससे पहले कंडेंस मिल्क डालेंगे सर्विंग स्पून से दो से ढाई चम्मच, जैसा कि आप देख रहे हैं। और इसके बाद हम डालेंगे दो क्यूब बटर के। तो यहाँ मैंने कट करके बटर भी ले लिया है, नॉर्मल बटर है। अब इसे माइक्रोवेव में रखते हैं और मेल्ट होने तक इसे मेल्ट करते हैं। अब यहाँ पर केसर को हम गुनगुने दूध में भिगो देंगे ताकि केसर जो है अपना अच्छा सा कलर छोड़े और हमारी जो ये rasmalai फ्लेवर की बर्फी है वो बहुत लाजवाब बनकर तैयार हो। यहाँ आप देख सकते हैं कि चॉकलेट बहुत अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है और जो भी चॉकलेट अभी थोड़े से लम्स की तरह है उन्हें भी हम इस तरह से मिक्स करते हुए दबा देंगे तो ये बहुत ही स्मूथ सा बैटर तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये गर्म भी है और स्मूथ भी हो चुका है। अब इसमें हम ढेर सारे फ्लेवर को ऐड करते हैं जो हमारे ये चॉकलेट rasmalai बर्फ़ी को कंप्लीट बनाएगा। तो सबसे पहले हम इसमें पिस्ता डालेंगे बारीक कटे हुए और इसमें डालेंगे हम इलायची पाउडर, थोड़ी सी टूटी फ्रूटी जो बच्चों को बहुत पसंद आती है, और यहाँ डालेंगे हम केसर। तो यहाँ पर दो चम्मच हम भर भर के केसर डालेंगे इसमें ताकि इसका फ्लेवर बिल्कुल rasmalai की जैसा आए। तो यहाँ पर केसर जा चुका है और इसे भी हम अब अच्छी तरह से मिक्स करेंगे सारे फ्लेवर को। एक मिनट तक इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि सारे फ्लेवर एक साथ मिक्स हो जाएं। उसके बाद इसे हम एक ट्रे ले लेंगे जिसमें हम बर्फ़ी को सेट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक ट्रे ले लिया है छोटा सा और उसमें बिछा लिया है एक बटर पेपर और लगा देंगे थोड़ा सा इस पे बटर। अब rasmalai फ्लेवर की इस चॉकलेट को हम इसमें पोर कर देंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। बहुत आसानी से ये पोर हो जाते हैं और सारे मिश्रण को हम इसमें डाल देंगे ट्रे में और इसे बहुत इजी तरीके से जमा लेंगे। तो ये 10 मिनट के अंदर बन करके तैयार हो जाती है। तो बनने में कुल इसमें 20 से 30 मिनट ही लगते हैं, ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगते हैं। और बच्चों और बड़ों को तो इतना पसंद आएगा। और इसे आप एयर टाइट कंटेनर में रख लेंगे तो आपके महीनों तक ये बर्फ़ी ख़राब नहीं होने वाले हैं।
अब इसे हमने इस तरह से सेट कर लिया है, बराबर कर लिया है पूरे ट्रे में। अब इसे पाँच मिनट तक फ्रीजर में या दस मिनट तक आप फ्रिज में रख देंगे तो ये आसानी से सेट हो जाएँगे हमारे रसमलाई चॉकलेट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये बहुत स्मूथ सा लग रहा है सेट होने के बाद और इसे अभी हम फ्रिज में रख करके और 10 मिनट बाद आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 10 मिनट हो चुके हैं और कितनी आसानी से हमारी चॉकलेट बर्फ़ी ने ट्रे को छोड़ दिया है। आप देख सकते हैं इस तरह से। अब इसे पलट करके इसका बटर पेपर भी हम निकाल लेंगे, जो बहुत आसानी से निकल जाता है, जैसा कि आप देख रहे हैं। और आप देख सकते हैं कि बटर पेपर निकल चुका है और इसे अब आसानी से हम कट कर लेंगे। उससे पहले थोड़े से रोज़ पेटल से इसे हम गार्निशिंग करेंगे, जो बहुत ज़रूरी होता है फेस्टिव सीज़न में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अब इसे हमने आसानी से कट करना शुरू किया है। तो आप मनचाहा शेप दे सकते हैं, जैसे आप काजू कतली कट करते हैं उस तरह से भी आप इसे कट कर सकते हैं। चाहे तो इसे छोटे छोटे टुकड़े कर दे और रैप कर दे चॉकलेट के पेपर में, और जब बच्चों को गिफ्ट देना हो तो आप इसे दे सकते हैं। आप इसे अपनों को गिफ्ट में भी दे सकते हैं, जो बनकर बहुत ही टेस्टी तैयार है और हाथों के बनी मिठाइयों की तो क्या ही कहने। तो इस फेस्टिवल इसको ज़रूर बनाइएगा। और ये डिलीशियस सी रसमलाई बर्फ़ी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मुझे बहुत इंतज़ार रहेगा। पसंद आए रेसिपी तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। लेकर आऊँगी इसी तरह की बहुत ढेर सारी इंटरेस्टिंग सी रेसिपी। रेसिपी देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हैप्पी दीपावली।